महाभारत से सीखें यह सबक, कभी मत करो यह 14 काम। नंबर 1, युधिष्ठिर की तरह जुआ मत खेलो। नंबर 2, कर्ण की तरह दुष्ट का एहसान मत लो। नंबर 3, धृतराष्ट्र की तरह पुत्र मोह में मत पड़ो। नंबर 4, कुंती की तरह अनुचित बिना देखे शब्द मत प्रयोग करो। नंबर 5, द्रौपदी की तरह अनुचित जगह पर मत हंसो। नंबर 6, दुर्योधन की तरह अनधिकार हठ मत पालो। नंबर 7, भीष्म की तरह अनुचित प्रतिज्ञाओं में मत बंधो। नंबर 8, दुशासन की तरह नारी का अपमान मत करो। नंबर 9, पांडु की तरह काम के वशीभूत मत बनो। नंबर 10, परीक्षित की तरह क्रोध में अनुचित कार्य मत करो। नंबर 11, द्रोणाचार्य की तरह अर्धसत्य पर विश्वास मत करो। नंबर 12, गंधारी की तरह नेत्रहीन का अनुसरण मत करो। नंबर 13, अश्वत्थामा की तरह अनियंत्रित मत हो जाओ। नंबर 14, शल्य की तरह हतोत्साहित करने वाले की संगति में मत रहो। हर व्यक्ति को महाभारत से यह 5 सबक जरूर सीखने चाहिए। नंबर 1, कृष्ण की तरह धर्म का साथ दो। नंबर 2, अभिमन्यु की तरह वीर बनो। नंबर 3, घटोत्कच की तरह धर्म कार्य में खुशी से बलिदान दो। नंबर 4, विदुर की तरह स्पष्टवादी और शुभचिंतक बनो। नंबर 5, अर्जुन की तरह अपनी बागडोर भगवान के हाथों में सौंप दो। इन उपरोक्त बातों का सार, अधर्म और अत्याचार होते हुए देखकर जो लोग सिर झुका लेते हैं उनके सिर एक दिन अवश्य कटते हैं। महाभारत इस बात का साक्षी है। गीता का ज्ञान भुलाकर मानवता सदा हारी है, इसलिए संसार में कहीं ना कहीं महाभारत जारी है। हमारे जीवन की दिशा इस बात पर निर्भर करती है कि हमारा सलाहकार कौन है। दुर्योधन शकुनि से सलाह लेता था और अर्जुन श्री कृष्ण से। याद रखना, अगर बुरे लोग सिर्फ समझाने से समझ जाते तो बांसुरी बजाने वाला कभी महाभारत होने नहीं देता। मैदान छोड़कर कभी कोई जंग नहीं जीती जाती, लड़ना पड़ता है महाभारत की तरह, कभी अपनों से तो कभी परायों से और कभी खुद से।